हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे BASF कंपनी की जो vesnit complete herbicide आती है इसके बारे में कि इसकी जो है कितनी मात्रा जो है आपको लेनी है एक एकड़ में और इसका रिजल्ट कैसा है, इसकी बाज़ार में कीमत कितनी है और ये कौन-कौन से घासों को मारेगी, इस सभी के बारे में जो है आज की इस वीडियो में हम लोग जानकारी प्राप्त करेंगे। इससे पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो कृपया हमारे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करना जो है मत भूलिएगा। vesnitecomplete जो है ये तकरीबन सभी प्रकार के खरपतवारों को मारने में सक्षम है, सिवाय आपके मोथा घास के। चाहे आपके खेत में चौड़ी पत्ती वाले घास हों, चाहे सकरी पत्ती वाले घास हों, सभी घासों को जो है ये मारने में सक्षम है, जिसमें कि दूब घास, मकड़ा घास और इसके साथ साथ अन्य जो चौड़ी पत्ती वाले घास हैं उसको भी जो है मारने में सक्षम है। यदि आपकी फसलों में मोथा घास है तो इसमें जो है आप सेम्परा को मिलाकर अपने खेतों में इसका स्प्रे कर सकते हैं। अब जानते हैं कि कौन-कौन सी फसलों में जो है इसका उपयोग कर सकते हैं। तो जो कंपनी कहती है, कंपनी जो कहती है उसमें जो है आप मक्के की फसल में और गन्ने की फसल में जो है आप vesnitecomplete का जो है आप उपयोग कर सकते हैं। यदि बात करें इसके डोज की तो एक एकड़ में जो है 1200 एम एल जो है इसका जो है पूरी पैकिंग आती है, वो एक एकड़ के लिए पर्याप्त होती है, यानी कि 1200 एम एल की डोज जो है वो एक एकड़ के लिए होती है। इस यानी कि जो vesnitecomplete होती है इसका जो टेक्निकल होता है इसमें दो टेक्निकल पाए जाते हैं। एक तो आपका जो मेन टेक्निकल है वो है टॉप रामाजोन।
थोड़ी बढ़ाए कहीं बढ़ाए कहीं हुआ।
टॉप रामाजोन जो होता है यही जो है सभी घासों को मारने में सक्षम है। जो इसमें दूसरी चीज़ मिलाई जाती है वो होती है इसमें अट्राजिन।
वही ले।
ये अट्राजिन जो है इसी के अंदर घुली घुलाई आती है, यानी कि ये कहें कि एक ही बोतल के अंदर जो है आपका टॉप रामाजोन और अट्राजिन जो है एक ही बोतल के अंदर मिक्स रहता है, जिसको जो है आप स्प्रे अपनी फसल में तकरीबन 200 लीटर पानी में मिलाकर जो है आपको एक एकड़ के अंदर स्प्रे करनी है।
कत्ते कत्ते डाल है? एगो डब्बा। हाँ दुकान।
और इसका जो है कोई भी साइड इफेक्ट जो है फसलों में अभी तक देखा नहीं गया है। काफ़ी किसान भाई जो है इसका उपयोग गन्ने की फसल में और मक्के की फसल में कर रहे हैं। किसी भी प्रकार का जो है ग्रोथ पे कोई साइड इफेक्ट जो है इसका अभी तक देखने को नहीं मिला है। और 1200 एम एल का जो है इसका एक एकड़ की डोज रहती है और सभी प्रकार के खरपतवारों को ये मारने में सक्षम है, सिवाय आपके मोथा घास के। और मोथा यदि आपके खेत में है तो आप इसमें सेम्परा को मिला सकते हैं बेहिचक। और ये जो आपकी दूब घास होती है इसको ये पूर्णतः सुखाता नहीं है, ये उसकी ग्रोथ को रोक देता है, यानी कि ये कहें कि एक बार जो है बिल्कुल ही जो है आपकी दूब घास को सफ़ेद कर देता है। सफ़ेद करने के बाद में तकरीबन एक से डेढ़ महीने के बाद में दोबारा फिर से जो है घास हो सकती है, परंतु तब तक आपके गन्ने की फसल या मक्के की फसल ऊपर दोबारा फिर से निकल जाती है। और यदि इसकी यानी कीमत कितनी है तो बाज़ार के अंदर जो vesnitecomplete की कीमत इस समय चल रही है वो 1600 से लेकर के 1700 रुपये का खर्चा जो है आपको 1200 एम एल का देना पड़ेगा, यानी कि 1600 से लेकर के 1700 खर्चा जो है आपका एक एकड़ का लमसम आपका आता है। तो ये थी कोई जानकारी vesnitecomplete के बारे में। यदि आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो कृपया।